आज किचन में बना है आलू gost, साथ ही बनी है दोपारती रोटी, यानी एक रोटी के साथ एक रोटी फ्री फ्री फ्री। तो बहुत ही बढ़िया मेथड था बनाने का, ज़रूर देखिए पूरी रेसिपी। तो मैंने शुरुआत की है देसी घी के साथ, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल ले लें, लेकिन देसी घी को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना होता है वरना वो जल जाता है बहुत जल्दी। तो मीडियम हॉट में ही मुझे इसमें एक पाव के करीब प्याज डाल देनी है। मैंने प्याज को स्लाइस करके पहले से रखा था, इसको इसमें डाल के हमको गोल्डन फ्राई करना है और फ्राई करके इसको निकाल देना है। बीच में आपको जो दिख रहा था वो मेरी कुछ प्रिपरेशन है मसालों की। अब ये देखें प्याज हो गई है रेडी, तो इन प्याज को हमको बाहर निकाल देना है। अब इसी घी में मुझे तेज़पत्ता और कलमी डालनी है। साथ ही में मैंने एक बड़ी प्याज पीस के रखी थी, साथ ही अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने दो बड़े चम्मच भर के डाला है इसमें। और ये जो हमारा मसाला है इसमें इसको थोड़ा सा फ्राई करना है। जैसे ही ये हल्का फुल्का सा फ्राई होगा हम इसमें gost डाल देंगे। तो आधा किलो के करीब ये gost है, इसमें ज़्यादातर नली और हड्डी वगैरह है, तो बहुत ही जूसी बनने वाला है। तो इसको हमको अच्छे से भूनना है और उस दरमियान मैं मसालों को थोड़ा सा रोस्ट करना चाहूँगी। मुझसे आज थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है, जो मसाले हैं ना वो थोड़े से ज़्यादा रोस्ट हो गए थे, इसलिए मसालों में हल्का सा कड़वापन आ गया था। इसलिए आप ध्यान रखें कि कुछ भी हमको जलाना नहीं है मेरी तरह, तो बिल्कुल जलाना नहीं है। साथ में ये देखें ये है लाल मिर्च, तो सूखी लाल मिर्च मैं इसमें डाल रही हूँ, इससे बहुत ही प्यारा कलर आएगा और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। साथ में मैंने दो चम्मच इसमें नारियल रखा है और खसखस रखी है एक चम्मच, इससे ना बहुत ही बढ़िया और रिच फ्लेवर आता है। साथ में मैंने अपने जो मसाले रोस्ट करे थे वो भी यहाँ पे डाल देने हैं। ये सारी चीज़ों को पीस के मुझे एक पाउडर बना लेना है। अगर ये पीसने में मुश्किल करें तो आप यहाँ पे पानी डाल के पीस सकते हैं। अब डालते हैं इसमें धनिया पाउडर, तो दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच डाला है मैंने इसमें। और ये सारे मसाले हमको यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर देना है। अब आपको बताना ये है, आज का क्विज़ है <laughs> कि मैं यहाँ पे क्या डालना भूल गई हूँ, क्योंकि एक चीज़ है जो मैं यहाँ डालना भूल गई थी। तो अगर आपने नोटिस किया है तो जल्दी से कमेंट में बताएं मुझे कि मैं क्या डालना भूल गई हूँ। तो ये रहा, थोड़ा सा पानी डालना है ताकि मसाले ना जलें। और साथ में मुझे यहाँ पे जो प्याज मैंने पीस तल के रखी थी वो यहाँ पे थोड़ी सी मिक्स कर देनी है, यानी बस एक मुट्ठी मैंने प्याज उठा के यहाँ पे डाल दी है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देना है और मुझे मिला के ट्रांसफ़र करना है कुकर में, क्योंकि मुझे बहुत दिक्कत हो रही थी। मैंने छोटी कढ़ाई ले ली थी, चम्मच चलाते ही नहीं बन रहा था मुझसे, इसलिए मैं हमेशा देग में या बड़े प्रेशर कुकर में बनाती हूँ। तो ये कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया। साथ में मैंने थोड़ी सी दही डाल दी, इसमें दो चम्मच के करीब दही थी। साथ में मैंने थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल दिया। इन सारी चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर देना है हमको और उसके बाद बस प्रेशर कुकर को बंद कर देना है। प्रेशर कुकर बंद होने के बाद आराम से छः सात सीटियाँ आने दें, अच्छे से गलने दें उसको। जब बढ़िया से आपका mutton गल जाएगा तब आप उसको खोल लें कुकर को। उस दरमियान मैंने आटा गूंद लेना है। आटे में डालना है थोड़ा सा नमक और हल्का सा ऑयल डाल देना है ताकि हमारी रोटियां सॉफ्ट बने।
बस फिर क्या है, तीन चम्मच मैंने आटा लिया है, उसमें आधा ग्लास पानी मुझे लगता है। लेकिन आपके घर का चम्मच अलग, ग्लास अलग, सारी चीज़ें अलग होंगी तो आप आराम आराम से थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के आटा गूंदें, वरना आटा गीला हो जाएगा। मुझे अपना मेजरमेंट मालूम था तो मैंने फटाफट बना लिया। और साथ में मैंने दो बड़े साइज़ के आलू को छील के और काट के तैयार करके रखा है ताकि मैं अपनी ग्रेवी में डाल सकूँ। अब अगर हमने आलू पहले से छीलना है और पहले से काट के रखा है तो उसको हमको पानी में डुबा के रखना होगा ताकि हमारे आलू काले ना हो। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो जल्दी से लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। फेसबुक से देख रहे हैं तो हमको फॉलो कर लें और लाइक करके कमेंट करके ज़रूर हमसे जुड़ें आप। तो ये रहा हमारा प्लास्टिक की शीट ली है मैंने एक और उसमें छोटी छोटी दो गोलियाँ बनाई है हमने और इसको इस तरीके से रख देना है। फिर कोई भी फ्लैट चीज़ इसको दबाना है। देख रहे हैं ना कितनी बढ़िया पूड़ियाँ बन गई हैं। अगर आप पूड़ी खाना चाहते हैं तो इसको ऐसे ही आप फ्राई कर सकते हैं और ये बढ़िया सी पूड़ियाँ बन के तैयार हो जाएंगी बहुत फटाफट। लेकिन मुझे बनानी रुमाली रोटी, तो इसमें मैंने डस्ट कर लिया सूखा आटा और उसके बाद दूसरा जो रोटी है उसको इसमें चिपका दिया है। फिर सूखा आटा लगा के इसको हल्के हाथ से हमको बेलना है और ध्यान रखें हल्के हाथ से ही बेलें वरना ये अलग अलग नहीं होंगी। अब तवा मैंने पहले से ही रेडी करके रखा है, मीडियम हॉट गरम करके फिर उसमें मुझे डाल देनी है रोटी। रोटी को एक बार मैंने पलटा है और पलटने के बाद हल्का सा उसमें जैसे ही थोड़ा फूलने लगी हमारी रोटी तो मैं इसको किसी कपड़े से या किसी चीज़ से दबा कर सेकूँगी। और ये देखें जब वो खुलने लगे ना तो बस आराम से निकाल लें, तो आपके को एक रोटी के साथ दूसरी रोटी मुफ्त मिलने वाली है। बस इस तरीके से इसको दबा के सेक लेना है दोनों तरफ से। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही सॉफ्ट। अगर आपने अंदर में घी लगाया है या तेल लगाया है तो बहुत ही नरम रोटियां बनेंगी, बहुत ही फ्लेवरफुल, एकदम सॉफ्ट, एकदम पतली रोटियां बनेंगी, बहुत ही डिलीशियस लगेंगी। तो ज़रूर इस रोटी के साथ आप gost की जो सालन हमने बनाई है वो तैयार करी है वो ट्राई करें, डिलीशियस लगी ये कॉम्बिनेशन। तो ये देखें gost का सालन बहुत ही अच्छे से गल चुका है gost इसमें हमारा। तो यहाँ पे मैं ऐड करूँगी हमारा आलू, जब हमारा gost बहुत अच्छे से पक जाए तब। आलू के साथ ही मुझे अपने प्याज भी ऐड कर देनी है यहाँ पर और हमको थोड़ा सा पानी डाल लेना है अगर कम लग रहा है तो। फिर इसको कुकर बंद करके एक सीटी लगानी है। बस एक सीटी लगाएं, आराम से आपका आलू गल जाएगा। अगर दो तीन सीटियाँ लगा दी तो आलू इसमें घुल जाएगा, जो बहुत ही ख़राब फ्लेवर कर देगा। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिएगा। आलू के साथ gost बहुत टेस्टी लगता है। जो हमारा आलू है उसमें पूरा gost का फ्लेवर एब्जॉर्ब हो जाता है और वो किसी gost से कम नहीं लगता। तो ज़रूर ट्राई करिएगा ये रेसिपी। अब यहाँ पे आप हरी मिर्ची डाल लें, धनिया डाल लें और गार्निश करके इंजॉय करें। Thank you for watching.